Hey everyone, very good morning. आज है 26 अप्रैल 2022, एक नए दिन के Current Affairs की शुरुआत करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं, बट उससे पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को 200 लाइक्स तक पहुंचाने का जो टारगेट है उसे अचीव करने में हमारी हेल्प ज़रूर करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं 26 अप्रैल 2022 के पहले क्वेश्चन के साथ। नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन बने हैं? तो नीति आयोग के उपाध्यक्ष बने हैं सुमन के बरी। तो सुमन के बरी जो हैं ये नीति आयोग के उपाध्यक्ष के तौर पर नियुक्त किए गए हैं। राजीव कुमार का इन्होंने स्थान लिया है। नीति आयोग का मतलब है national institute for transforming India. इसकी स्थापना 1 जनवरी 2015 में हुई थी। इसकी जो हेडक्वार्टर्स हैं ये नई दिल्ली में है और अध्यक्ष हैं नरेंद्र मोदी। अच्छा, इसको प्लानिंग कमीशन जो योजना आयोग है इसके स्थान पर नीति आयोग की स्थापना की गई थी। उपाध्यक्ष जो हैं ये है सुमन के बरी और सीईओ हैं अमिताभ कांत। नीति आयोग के अध्यक्ष प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं। आयोग के पहले अध्यक्ष भी नरेंद्र मोदी जी हैं क्योंकि देश का प्रधानमंत्री होता है अध्यक्ष। और नीति आयोग का पुराना नाम है योजना आयोग। एक्चुअली में पुराना नाम नहीं है, ये संस्था ही दूसरी है, इसको आप कैंसिल आउट कर लीजिएगा। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी ने champions of the earth lifetime achievement award 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है डेविड एटनब्रो को। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने डेविड एटनब्रो को champions of the earth lifetime achievement award 2022 से सम्मानित किया है। डेविड एटनब्रो को प्रकृति की सुरक्षा और संरक्षण के लिए रिसर्च डॉक्यूमेंटेशन के प्रति समर्पण के लिए यह पुरस्कार दिया है। Champions of the earth lifetime achievement award, यह अवार्ड संयुक्त राष्ट्र का सर्वोच्च पर्यावरण सम्मान है यहाँ पर अगर हम बात करें तो, और उन व्यक्तियों, समूहों या फिर संस्थानों को दिया जाता है जिन्होंने पर्यावरण के क्षेत्र में अपने योगदान दिया है। उत्तरी अंटार्कटिका संधि संगठन यानी कि नाटो ने दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे जटिल लाइव फायर साइबर रक्षा अभ्यास जिसका नाम है लॉक्ड शील्ड 2022, इसे किस देश में आयोजित किया है? तो याद रखना एस्टोनिया के अंदर आयोजित किया गया है। तो याद रखना नाटो द्वारा मान्यता साइबर संगठन दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे जटिल लाइव फायर साइबर रक्षा अभियान जिसका नाम है लॉक्ड शील्ड 2022 को एंटोनिया के अंदर आयोजित किया गया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नाटो यानी कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में हुई थी और इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स में है और महासचिव हैं जेंस स्टोल्टेनबर्ग। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 2022 कब मनाया गया? तो 24 अप्रैल को मनाया गया और इसकी शुरुआत 1992 में तिहत्तरवें संविधान संशोधन में इसे लागू किया गया था और इस संशोधन ने पंचायती राज व्यवस्था को सुधारने में अपना जो एक संवैधानिक दर्जा है वो यहाँ पर दिया था। इसके रिगार्डिंग जिसके उपलक्ष्य में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के तौर पर भी मनाया गया। दिल्ली के नए मुख्य सचिव यानी कि चीफ सेक्रेटरी कौन बने हैं? तो नरेश कुमार बने हैं यहाँ पर। नरेश कुमार जो है इन्होंने विजय देव का स्थान लिया है। दिल्ली जो है ये किसने की थी यहाँ पर स्थापना? तो ये अंगपाल जो कि तोमर वंश के शासक थे इनके द्वारा की गई थी। दिल्ली की जो राजकीय पशु है यह है नीलगाय। दिल्ली जो है यहाँ पर घरेलू गोरैया जो है वो पक्षी है, पेड़ है गुलमोहर और फूल है अल्फा अल्फाल्फा। मुख्यमंत्री है अरविंद केजरीवाल। केंद्र सरकार द्वारा मछुआरों की आजीविका में सुधार करने के लिए भारत पहला समुद्री शैवाल पार्क कहाँ पर खोला जाएगा? तो ये तमिलनाडु में खोला जाएगा। केंद्र सरकार द्वारा तमिलनाडु में विशेष इस पार्क की स्थापना प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत की जाए की गई है एवरीवन। अगला क्वेश्चन है, इंडिया इंटरनेशनल कॉन्क्लेव 2022 में किसे ग्लोबल पीस एम्बेसडर 2022 के रूप में चुना गया है? तो बबीता सिंह को चुना गया है। बबीता सिंह को इंडिया इंटरनेशनल कॉन्क्लेव में शिक्षा, खेल, कला, संस्कृति और कूटनीति के माध्यम से शांति को बढ़ावा देने के लिए ग्लोबल एडवेंट एम्बेसडर 2022 के रूप में चुना गया है। विजडम क्रिकेट अल्मनेक ने भारत के किन दो खिलाड़ियों को वर्ष 2022 के लिए पाँच सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटरों में शामिल किया है? तो रोहित शर्मा और जसप्रीत बुमराह। और इस लिस्ट में पहली बार दो भारतीय खिलाड़ियों को शामिल किया गया है। अन्य तीन खिलाड़ियों में न्यूजीलैंड के बल्लेबाज डेवोन कोवेन कॉनवे, इंग्लैंड के तेज गेंदबाज ओली रॉबिन्सन और दक्षिणी अफ्रीका की महिला स्टार जिसका नाम है, जिनका नाम है डेन वेन निरकर शामिल हैं।
भारतीय अमेरिकी चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने छवे छठवें प्रतिष्ठित उद्यमी नेतृत्व पुरस्कार 2022 से विवेक लाल को सम्मानित किया है। तो भारतीय अमेरिका चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने जर्नल और जो एटोनॉमिक्स ग्लोबल कॉरपोरेशन के मुख्य कार्यालय अधिकारी विवेक लाल को रक्षा क्षेत्र में उनके यहाँ पर उनके योगदान के लिए, सराहना के लिए प्रतिष्ठित उद्यमी नेतृत्व पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस 2022 कब मनाया गया? तो 23 अप्रैल को मनाया गया। ये यूनेस्को के द्वारा बेसिकली इसे मनाया जाता है। विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस पढ़ने, प्रकाशन और लेखन की को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। हर साल विश्व पुस्तक दिवस 2022 जो है, सॉरी बेसिकली पुस्तक दिवस जो है ये छब्बीसवां संस्करण इस बार मनाया गया। अच्छा, नववर्ष त्यौहार है जिसका नाम है पोइला बैसाख, ये किस देश में मनाया जाता है आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you and take care.